नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रोश्नी आजनी आप देख रहे हैं जन्वाद पैंज सच के साथ एक कदम और आम वैसे जो अमारा पहले का पुराणा गाउं है वो राजस्थान सिकर जिला रूपकड गाउं के हैं हम से जो अमारे दादा और पापा रहती है और अब हम कर याना में रत हुए थैज्टिसand 22 सालो這 अब करिंग क्रिंश के मादन से ज्मान चाहते हैं क्या बताना चाहती में प्लिश शर एक डेट चाल पहले मेरे भाई के साथ कुछ जाटों के लिड़टर ने मेरे भाई के साथ मातरवस का सातय प्राकरतिक समंद बनाया उसके साथ और उसको बहुत ज़्यादा परताडिक किया और मैंने उसकी अफायर वगर अलूज करवाई तो पुरा गाउं मेरे खिलाफ हो गया वह इनको गाउं से निकाड़ो अलाकि हमारा कुंद का मकान तक भी नहीं है हम ए मैं भी एक साल से मतलब सभी मेरे पास समझोते के लिए आते थे तुम समझोता कर लो तेरे को मार देंगे तेरी गरवाणों को निकाड़ देंगे अभियां से तो मैंने कोई समझोता नहीं किया मैं यह चाहती थी आज मेरे भाई के साथ हुआ है कल को किसी और भाई के साथ इसलिए मैंने आवाज उठाई अपने पुरे परिवार अपनी पुर्यादरी जो भी है मामा ताउ चाचा जो है मैं उनसे उपर होके इस कारवाई के वागे बढ़ा रही हूं और उन लोगों की दबंगता के कारण अब दिवाड़ी वाड़ी दिन मेरा भाई सुसाइड कर च तो हम उसको घर से उठा के ले जाएंगे और मैं यह भी कहना चाथती हूं कि उसकी वीडियो बढ़ाई हुए थी वह द्रक्स वगएरा नसे वगएरा के तिक्क्र बढ़ार करते थे जब भी वह ना जाता था तो उसको वीडियो का मतलब एक हिसारा करके उसको बलाते थे औ पहला टारगेट उनका मैं थी इस लड़की के साथ हम जब तक गाउं के सो लड़के इसके साथ गल्त नहीं करेंगे इसकी शरीर की आकड निकलेगी वह मेरी आकड निकालने के लिए उन्हें ने मेरे भाई के साथ बहुत गल्त किया कि मैं कुछ चीजे बोलना ने चाथी ठीक है किया नाम है अपके बाएका और रिकिमिन है उसकी वालल मेरे भाई की उमर मिरा ओसए करते हैं तरी अगर तू पताएगा ग़रवाडों को तो तःवीन वीडियो हम बलेख मिल और पूरे भारत में तरी वीडियो जाएगी और तू बद्दा आ осब्रसकराएग टुछु तुम मतर लगेगा तुम बसेरा इसटी के सोगज के ऐ मेंने को कुछ रहे हैं कि बूप सभी सबस्रीज़न स्वाज की है पे बहुं डरते हैं जब आपने शिकायत की वीडियो आपकी मुधुद है भाई जी उसके मुधुद प्लिस-परशासन कें उन्हें प्रुपरशासन के ने यह ताना चाहते हूं कि वहाँ का इसार पुलिस-परशासन हो रही है सर आप इसकी जल्दी गवाई करवाओ और मेरे को विडर लगता है क्योंकि भी मैंने इतना बड़ा उठाया है ये तो मतलब अभी केस हमारा गवाई पी चल रहा था इससे पहले अपना और मैंने स्पी डी सी हर जगे में चक्कर लगा के मैं ठक चुकी हो लेकि निसार प्रशाशन कुछ नहीं कर दिया मतलब जो भी है क्योंकि वहां हर तरफ से जाटों का वो है भी वो डरते हैं उदर से वो अप्रोच लगा देते हैं ऐसे नहीं करना यह है सर यह जरूबी आप जाट स्थावसी गाउं के हैं वो तो वो मेरे घर आके तो कपते बी इनो लड़कों ने बहुत गल्थ किया ठीक है तो मेरी समाज से यह रिक्वेस्ट है जव एक जाट मेरे घरा के और वो मतलब जाट का इपक्स रख रहा है और मेरे समाज में 17 मिल अंपी है ठीक है 17 मिले हैं दो बहुजण समाज है, फेर भी हमारा समाज चुकए है, बंदा आके हमारे घर हमारे घर आके गया, तो बंदे ने चौकई में मैं केली गई थी तो अगे उसी का नाम रजिस्टर पे लिखया हुआ था गिरन्दीए How मेरे को बहुत मतलब बैड फील हुआ है कि देखो जाट होने के बावजूद भी यह जाट की तरफदारी कर लेकिन मेरा समाज इतना चूप है इतना बड़ा ट्रेजडी हुई है हिसार डिस्टिक में और मैंने अकेली ने इस चीज का विरूद किया है और मेरे उपर दोबर हम हम असोगतवर जी जो हमारे पूरो सांसद हैं उनसे मिलने के लिए गए थे तो हम काफी नाइट होगी थी तो हम जो हमारे सतीज काजला जी हम उनके साथ चली गई थी तो वहां पे कोई लड़का आया और उसने हाथ में मतलब असला वगयरा कुछ था उसके हाथ में वो मैं पिछे वागे तो वो गाड़ी नोवा गाड़ी में चड़के फ्रार हो गया उससे पहले भी मेरे साथ आदसु आ है मेरे नोवा गाड़ी अब बता रहे हो उसका कोई नमर हो गयर नोट के अपकर पढ़ नहीं सर वो मतलब दूमर ज्यादा थी तो कुछ दिखाई नी दिया मेरे को आपने कोसिस पूरी की है लेकिन अमको कुछ पता ने लगा और मैला थाणा में इसकायत भी दर्ज कराई है लेकिन कोई रिस्पॉंस नहीं आया मैंने एक जारी क्याद में पर कोल भी करी है मतलब पुलीस अपना एक फॉर्मल्टी करके जाती है मेरी एक मतलब जो प हमारे अबी असोख मinen जी थे बिफॉण वो चले गए अभी प्रिंका सूनी ओंडा है अभी आई है ऊथ वो नए ऊसपी है वो मतलब उनकी बात जब भी कुछ नहीं करते और है ने मैले मंतरी तो मीले हैं काफी लोगों से मीले हैं मतलब बात कोई की इगनोर कर देते जो बोटों की बात आते हैं तब तो बहुजन समाज के घर-घर जाकते हैं हम ऐसे करेंगे वैसे करेंगे जब इनको तो इस हार डिस्टिक में इतनी बड़ी ट्रेजडी हुई है तो वह इनको नजर नहीं आ रही तो ऐसे तो मर जाएगा पूरा बोजन समाज है और कहते हैं संगठन अजारों बढ़े हुए हमारी समाज में कहते हैं हमारी लड़कियां समाज की आगी नहीं आती अरे मैं आगे संगठन सयोग कर रहा है मेरे जब मेरे बाई के डाथ हुई थी तीन दिन धरन आम पांच दिन दास संसकार किया था बोड़ी का तब भीमार में से कुछ लोग आए थे बतर्व और बी संगठन उसके बाद तो उन्होंने मेरी स्तित्ति तक में मेरे गावों में जाके भी नह कि तुमारी कैसी स्थित्थी है और तुम कैसी महल में रह रहे हो तो यह समाज दो दिन आता है हपड़ात-पड़ं अपनी मचाता सब लोग राज नीति के चक्र में नहीं थीग है मैं राजनीति करों ठीगराजद मीस करो लेकिन समाज में जो उसको भी तो सयोक्तों ना मैं तो एक लड़की हुए इतना बड़ा विरोध किया है गाउं में पुरा गाउं मेरे खिलाफ है मम्मी मेरी मेंटली डिस्टरब है मेरे चोटे-चोटे बैंड भाई है तेख अब कहा गया अब समाज वो कहा गया आप को डर लगता है कि नए जिसको उटा रहे हों कि कभी कुछ भी किह सता है नए विर उसके मयरा कोई डर्णी लगता और मैं ने कोई कट ऐले किया मैं अपने बाइग के लिए ने कोई गल्ट नी किया पुलिस परसाइस सुन लेकिन हम तो अपना करते हुए करते रहें क्योंकि बाबा साहिब का मेरे को समाज सयोग करे या ना करे बाबा साहिब का सवीदान है जब तक मेरे को जितनी नोलेज है जितना मैं कर रही हूं मैं ठीक कर रही हूं मेरे को समाज स उनको स्योग करना चाहिए आज अब वो मेरे को स्योग नहीं करेंगे तो मरने के बाद मेरा केंडल मार्च नहीं काड़े चाहिए वो कुछ भी नहीं काड़े कुछ चीज का कोई फाइदा नहीं है तो अपने जितने भी MP MLA पारसद हैं उनको आप क्या बोलना चाहिए मैं उनको यहीं बोलना चाहती हूँ कि आज मेरे साथ tragedy हुई है मेरे बाई के साथ तलको मेरे साथ भी होएगी और आने वाड़े ताइम में वो घर घर जो भी घर में बंदे हर किसी के साथ होएगी अगर इन बंदों नहीं हमारा स्योग नहीं किया तो मतलब जो आम वेक्ती है ञें जो मतलब जाड़ी मजदूरी बंदे हों वो कैसे क्योपरेट करेंगी उनकी तो कॉई सुनता ही नहीं आज मैं एक मजदूर की लड़की हूं मेरी तो ऊमेले मंतरी की सुनते हमारी तो को सुनता ही नहीं तो दक्षे खाकिया जाते हमाशो आ हम शेलित कर दूब भाई.